अगत है दोस्तों आपका नंद के गाडन में आज मैं आपको अपना एक बहुत ही खुबसुरत प्लांट दिखा रही हूँ जिसका नाम है ट्राडेस सांटिया सेला मॉन्टाना और इसका नाम वेल्वेट प्लांट भी है और वाइट लेस भी इसको कहते हैं यह एक सुक्लेंट प्लांट है दिखिए इसके उपर इस तरह की खुबसूरत फ्लारिंग होती है यह दिखिए और जितने ज्यादा इसके उपर स्टेम्स होंगी उतने ज्यादा इसके उपर फ्ल बार्ज आएंगे, बहुत ही खुबसूरत प्लांट है, क्योंकि ये सकुलिंट फैमली का है, तो इसको स्वाइल भी, वेल ड्रेंड स्वाइल चाहिए, और इसको फुल सन या पार्शल सन में ये अच्छा चलता है, अगर हम ज्यादा सन में रहता है, तो इसकी लीफ में देख छासा, छासाियो सिल्कन फ्रेड जैसा है वो ज़ाधा सन में प्रॉमेन siitä हो जाता है और इसकी जो बैकसाइड वह इस तरह से पुरपल अधने स्टेम्स है जो बहुत यह स्टेम्स है से बहुत तेंडर सिब्सेंड जरहTOच जाती है और इसको किसी भी fertilizer से आप once in a month आप इसको fertilize कर सकते हैं और इसमें बहुत ही कम water requirement है आप once in a week ही डालें और सर्दियों में उससे भी कम हो जाती है और इसके white silver hair इसके उपर देखिए आपको दिख रहा होगा और आप इसको pinch करते रहें यह तो नहीं तो इसकी stems बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है एक पर जब flowering हो जाती है तो आप इसकी stems को cut करके आप इसको propagate भी कर सकते है और यह दिखिए मैंने इसकी एक stem को भी एक महना ने कुछ दिन पहले ही इसको लगाया था यह दिखिए इस में यह roots भी आ गई है और यह बहुत ही easy यह propagate करने के लिए आप इसको पानी में भी अगर रखे तो यह उसमें भी easily propagate हो जाता है और यह perennial plant है आपके पास सालों साल रहने वाला है आप इसको cutting pinching करते रहें आप इसकी height maintain करने के लिए तो ठीक रहते है और आप इसको sun में रखें partial sun में रखें यह बहुत ही खुबसूरती से चलता है और यह इसके इस तरह से दो-दो flowers निकलते हैं उपर यह flower अभी बंद है और bloom होने पर इस तरह के जैसे purple heart के होते हैं उस तरह के flowers है इसमें बहुत ही खुबसूरत yellow color है बीच में यह थी मेरे पास जानकारी इन white lace या velvet plant के बारे में अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज आप इसको like कीजिए मैं आपको अपने कुछ और खिलेवे flowers दिखा रही हूं यह यह दिखिए यह लॉलिपप plant है श्रिम्प plant जिसको कहते हैं कितना golden candle भी कहते हैं इसको और यह मेरे पास में ही bleeding heart कितने सुन्दर flowers आया हूं है इसके उपर यह देखिए और यह गंदराज में भी एक bud है उपर देखते हैं कब flower निकलता है तो यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो मेरी तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब थैंक यू